जय सत्यम सिद्धाय नमः। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर। मैं यतेंद्र मोहन घनसल, सत्य साहिब जी का शिष्य व सत्यासी मिशन का भक्त। कुछ दिन पहले मैंने स्वामी सत्येंद्र सत्य साहिब जी की जीवनी से संबंधित कुछ मुख्य बातें अपनी आवाज़ में पढ़कर आप सभी के सामने रखी थी। उसी से संबंधित सदगुरु बोध पुस्तक से सदगुरु स्वामी सत्येंद्र सत्य साहिब जी की जीवनी के आगामी लेख भी मैं अपनी आवाज़ में पढ़कर आपको सुनाया करूंगा और मैं उम्मीद करता हूं कि जिस हिसाब से मैं समझाने की कोशिश करूंगा, बताने की कोशिश करूंगा, आप सभी को सत्य साहिब जी के इन लेखों से यानी कि जीवनी से बहुत प्रेरणा मिलेगी, आपका जीवन सुखमय और आनंद में बनेगा। तो जो लेख मैं अपनी आवाज़ में आज पढ़कर आप सभी लोगों के सामने प्रकट करने जा रहा हूँ या यूँ कहें कि बताने जा रहा हूँ, समझाने जा रहा हूँ, उसे आप समझने की और सुनने की अच्छी तरीके से कोशिश करेंगे। और इसको बताने से पहले मैं कह देना चाहता हूँ आपसे कि जहाँ जहाँ लेख में मैं का प्रयोग होगा यानी कि वहाँ सत्य साहिब जी अपनी बात कर रहे हैं, ठीक है। तो आज जो हमारे लेख का टाइटल है वो यानी कि शीर्षक है वो है मेरी सहज समाधि के आरंभ, यानी कि सत्य साहिब जी को जब समाधियाँ लगनी शुरू हुई थी। तो बात कुछ इस प्रकार से है, मुझे प्रारंभ के कुछ दो बार की स्वयं समाधियों का स्मरण है। स्वयं समाधियों का मतलब कि जो खुद से लगने वाली समाधियां होती हैं। बाद की तो अन्य रही हैं, यानी कि बाद की जो है वो तो बाद की बात है कि जब मैं तीसरी कक्षा में पढ़ता था तब हम हापुड़ में राजेंद्र नगर में एक कोठी थी, उसमें किराए पर रहते थे। तब साय का समय था, यानी कि शाम का वक्त था, और जब स्मरण इस बात का है कि ऐसी कोई भी घटना होती थी तब मुझे पहले ही एक घबराहट सी होने लगती थी और कुछ बुखार सा होता था या शरीर गिरा हुआ सा रहता था। और तब मुझे खुली आंखों से सतरंगी प्रकाश का एक चक्र घूमता हुआ मेरी ओर आता नजर आता था और मैं उससे डरता और भयभीत होने के बाद माँ या पिताजी जो मेरे पास होते उनसे चिपक जाता या फिर उन्हें पकड़ने की कोशिश करता। उस अचेतन अवस्था से बचने के लिए मैं इस प्रकार की हरकत किया करता, यानी कि माता को पकड़ लेना या पिताजी को पकड़ लेना, क्योंकि एक बालक होता है तीसरी कक्षा का, उस समय जो सत्य साहिब जी अपनी स्थिति बता रहे हैं वो इस प्रकार से थी। उस पकड़ में कोई जोर नहीं होता था, यानी कि उस पकड़ में कोई जोर नहीं होता था, इंटेंशनली वो इतनी पकड़ मजबूत नहीं होती थी, क्योंकि वो स्वयं समाधि में जो चल रहा होता था उनके दिलो दिमाग में, मस्तिष्क में, उसी हिसाब से वो केवल बचने के लिए पकड़ लेते थे। बस केवल उन्हें पकड़ने को होता था और मुझे पता ही नहीं चलता था कि मैं कहाँ बैठा हूँ या बैठा रह जाता था जब वो सहज समाधि होती थी मुझे।
प्रथम स्मरण समाधि के समय मेरे माता पिता पास में ही बैठे थे। मैंने उन्हें दोनों को हल्के हाथ से पकड़ लिया, बस इतना स्मरण है। बाद में मुझे बताया गया पिताजी ने पड़ोसी मित्तलानी आंटी को बुलाया था। उनसे एक चम्मच में गंधक जलाने को कहा और मुझे सूंघने को कहा। इतने वे आई और गंधक जला मुझे सूंघाई, तब तक मैं चैतन्य हो चुका था, यानी कि होश में आ गए थे। और धीरे धीरे एक दिन बाद मैं स्वस्थ हो जाता था, यानी कि एक दिन के बाद ऐसा होने के मैं स्वस्थ हो जाता था पुनः। तब पता चला कि इसकी तो सांस भी रुक गई है और चिल्लाहट आदि कुछ नहीं करता था, बस स्तब्ध सा हो जाता था। यानी कि जब इस तरह की अवस्था आती थी तो ना तो मैं चिल्ला पाता था, न किसी प्रकार से कोई आवाज़ निकलती थी, बस स्तब्ध सा रह जाता था। उस समय मुझमें खाने को लेकर एक विचित्र वृत्ति थी कि मैं अपनी माँ के हाथ का या किसी सगे संबंधी के हाथ का बना भोजन ही करता था। उसके अलावा किसी अन्य बाहरी स्त्री के द्वारा बनाया गया भोजन मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं था। एक बार की बात है, मैं अपनी ननसाल में गया, यानी नानी के यहाँ। तब कोई पारिवारिक उत्सव या शायद मामा का विवाह था। सभी उसमें व्यस्त थे और गांव की ब्राह्मणी को खाना बनाने के लिए रखा गया था। मैंने उनके हाथ का खाना खाना भी ना स्वीकार किया, यानी कि अस्वीकार कर दिया। तब मैंने माँ से कहा, यानी अपनी माता जी से कहा, तो उन्होंने कहा कि मैं काम कर रही हूँ अभी, तो जो बना है तुम वो ही खा लो। तब हमारी मामा की बेटी सत्तो बहन ने बनाया, तब मैंने खाया, क्योंकि हमारी ये सत्यवती बहन ही गांव में जाने पर हम सबका बहुत आदर करती थी, प्यार से ख्याल रखती थी। बाद में वर्षों में तो मैंने खाने को लेकर परिस्थितिवश भ्रष्ट सा हो गया, यानी कि जो मेरा विचार थे वो कुछ परिस्थितिवश भ्रष्ट से हो गए। सभी के हाथ का बना खाना खाने लगा। दूसरी बार की समाधि अवस्था का अनुभव मुझे सातवीं या आठवीं कक्षा में पढ़ते हुए हुआ था। तब कहीं कुछ गर्मी सी थी, तब हम प्रेम नगर में किराए के मकान पर रहते थे। तब मुझे पूर्ववत ही बुखार सा हुआ। पिताजी ने उस समय प्रचलित क्लोरोकिन की आधी गोली खाने को दी। पसीना आया, मुझे पुनः वही सतरंगी घूमता हुआ चक्कर अपनी ओर आता हुआ दिखाई दिया। उसी अवस्था में मुझे कुछ भय सा अनुभव हुआ, साथ ही पेशाब आया तो मैं उठा और पास बने खुले में नल के पास जाकर बैठ गया। मुझे पता नहीं तब क्या हुआ। तब बाद में पता चला कि मकान मालिकनी, जिन्हें हम ताई कह के पुकारते थे, वे आई और मुझे देखने लगी। बोली, अरे ये तो यहाँ कैसे बैठा है इतनी देरी से, वो भी इतनी रात के समय में।
तब पिताजी बोले, इसे छेड़ना या छूना नहीं। वे गए और मैंने एक हाथ से ऊपर को टंकी पकड़ी हुई थी जो नल के समीप ही थी और मैं टॉयलेट करने की मुद्रा में बैठा हुआ था। मुझे उठाया गया और खटोले पर लिटा दिया गया। वह गंधक जलाई, तब मुझे चेतना आई। उसके अगले दिन मैं ठीक हो गया। बाद के वर्षों में मुझे स्वाध्ययन यानी कि स्वयं के अध्ययन से पता चला कि ये मुझे पूर्व जन्मों की तपस्या के सतरंगी ऊर्जात्मक शक्ति प्रवाह के आने पर और उसके मुझमें समाने के प्रभाव से मेरा शरीर बुखार जैसा हो जाता था, जैसा बुखार में हो जाता है शरीर, और शरीर गिरा हुआ सा अनुभव मैं करता था। और जैसे ही वो शक्ति मुझमें प्रवाहित होती, मैं श्वास प्रवासहीन जड़त्व समाधि को प्राप्त हो जाता था। इसी के चलते आगामी समय पर और भी गहन अनुभव हुए। यो इस स्वसाधना जगत के आध्यात्म पथ पर चलता चला। तो भक्तों, इससे यह पता चलता है, सामान्य हो या पूर्व जन्म सिद्धि, व्यक्ति उन सबको अपने पूर्व जन्म के आधार पर अपने अपने शेष पाप और पुण्य बलों की एकत्र शक्ति, जिसके नाम ज्योतिष में नवग्रह हैं, जो आत्मा की सामर्थ्य का नाम ही है, वो और उनका फल समय अनुसार प्राप्त होते हैं। यो सभी का साधना और परिणाम समय निर्धारित है। यानी कि जब हम साधना करेंगे और कब हमें उसका परिणाम मिलेगा, तो इसमें जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। तो पता नहीं आपने कौन सी जन्म में साधना करी है, उसका परिणाम कौन से जन्म में आपको मिले, तो वो मिलता ज़रूर है, इसलिए इसमें धैर्य रखना चाहिए हमेशा हमें। ये ही नहीं, आज पूजा पाठ या योग करना प्रारंभ किया और सोचने लगते हैं कि अभी फल मिल रहा है या अभी फल मिल जाए। अनंत जन्मों के अनंत वर्षों के कर्म और उनकी क्रिया प्रतिक्रिया के परिणामों को भोगने के उपरांत ही शुद्धा शुद्ध भक्ति और योग फल व समाधि की प्राप्ति होती है। ये स्मरण रखें आप सदैव। हाँ, ये ज्ञान जानकर आप अपने कर्मों के अनुसार, यानी कि जो भी आपने कर्म किए हैं या कर रहे हैं, उन्हें आप ही सुधार सकते हैं। यो ईश्वर को दोष नहीं दें, बल्कि स्वयं उन्हें जानकर क्रमबद्ध तरीके से करते हुए जीवन में संपूर्णता पाएं, और यही गुरु लोगों का जीवन दर्शन होता है। तो ये लेख सदगुरु स्वामी सत्येंद्र सत्य साहिब जी की जीवनी से एक लेख यहीं पर समाप्त होता है, और हम मिलेंगे अगले लेख में, यानी कि अगले एक ध्यान दर्शन के साथ, एक नए अनुभव के साथ, और या फिर हम इस तरह से कहें कि इन जीवनी के एक नए अध्याय के साथ। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि जो अभी तक मैंने आपको समझाया वो आपने समझने की कोशिश की होगी, जानने की कोशिश की होगी और आपको आनंद आया होगा। तो इसी के साथ हम मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक नए लेख के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिए, ध्यान करते रहिए, जाप करते रहिए और अपनी आध्यात्मिक शक्ति को बढ़ाते रहिए। जय सत्यम सिद्धाय नमः।